Salman Khan से अक्सर हमने लोगों को माफी मांगते हुए देखा है। कम ही ऐसे ओकेजन्स आए हैं जब खुद भाईजान किसी से माफी मांगते नजर आए हो। लेकिन अब ऐसा क्या हो गया है कि Salman Khan को माफी मांगनी पड़ रही है। इनफैक्ट Salman Khan ने मीडिया इंटरव्यू के दौरान ये माफी मांगी है, हाथ जोड़कर वो माफी चाहते हैं। कमिटमेंट पूरी नहीं कर पाने के कारण Salman Khan सॉरी मांगते नजर आ रहे हैं। एक कमिटमेंट तो वो पूरी कर गए, लेकिन दूसरी कमिटमेंट पूरी नहीं कर पाए और ये कमिटमेंट हालांकि वो पेंडेमिक के कारण नहीं पूरी कर पाए, बट इसके लिए सलमान खुद को जिम्मेदार ठहरा रहे हैं, इसीलिए शायद वो माफी मांग रहे हैं। ये बात उस लेटर की है जो लेटर थिएटर एसोसिएशन के लोगों ने Salman Khan को लिखा था। Radhe film को थिएटर्स में रिलीज करने की रिक्वेस्ट की थी और कहा था कि पहले ये film थिएटर में रिलीज हो और उसके बाद ही ये film ओटीटी प्लेटफॉर्म पर रिलीज हो। ऐसा ही रिक्वेस्ट अक्षय कुमार से लक्ष्मी बॉम्ब के टाइम पर भी किया गया था, लेकिन अक्षय कुमार ने थिएटर ओनर्स की रिक्वेस्ट नहीं मानी, जिस कारण थिएटर्स को एक लंबे समय तक लॉस उठाना पड़ा। ऐसे में जैसे ही Salman Khan की Radhe film बनकर तैयार हुई तो थिएटर ओनर्स के लिए ये एक आशा की नई किरण थी film कि सलमान है, उनको क्राउड देखता है, मासेस के एक्टर है, सलमान की film थिएटर में आएगी तो लोग किसी भी हाल में थिएटर में आएंगे ही। सलमान ने भी इस वादे को पूरा किया। उन्होंने कहा कि कमिटमेंट करता हूं मैं अपनी film को थिएटर्स में ही रिलीज करूंगा। लेकिन जैसे ही सलमान ने यह अनाउंसमेंट किया, उसके कुछ दिनों बाद ही कोविड की सेकेंड वेव इंडिया में शुरू हो गई, जिससे हालात बेकाबू हो गए और सरकार को लॉकडाउन लगाना पड़ा। ऐसे में Salman Khan के पास दो ऑप्शन थे, या तो 13 मई को जो release date उन्होंने अनाउंस की है उस release date को पोस्टपोन कर दे, या फिर 13 मई के दिन ही film को रिलीज किया जाए ओटीटी प्लेटफॉर्म्स पर भी और थिएटर्स में भी। सलमान ने सेकंड वाले ऑप्शन को चुना। सलमान ने 13 मई ही release date रखी, ईद पर आने का वादा पूरा किया और इस film को ओटीटी प्लेटफॉर्म पर और ओवरसीज कंट्रीज जहां पर थिएटर्स बंद नहीं हैं वहां पर ये film उसी टाइम पर रिलीज की जाएगी। लेकिन इंडिया में कोविड के चलते ये film इंडियन थिएटर्स में रिलीज नहीं हो पा रही है, इसीलिए Salman Khan ने थिएटर ओनर से माफी मांगी है। Salman Khan ने कहा है कि मैं माफी चाहता हूं और मेरे हिसाब से यही सही चीज है जो हमने की है। जब हमने दिसंबर में इस film की रिलीज थिएटर के लिए अनाउंस की थी तब पेंडेमिक खत्म होता दिख रहा था, लेकिन कुछ दिनों बाद इस सेकेंड वेव के कारण परिस्थितियां बदल गई, जिस कारण थिएटर में अभी रिलीज करना पॉसिबल नहीं है। हालांकि सलमान ये मानते हैं कि Radhe film जो है वो थिएटर में देखने लायक ही बनी है और तो और उन्होंने वादा किया है कि पेंडेमिक ओवर हो जाता है तब तुरंत Salman Khan इस film को थिएटर्स में एक बार रिलीज जरूर करेंगे। आपको बता दें कि इस डिसीजन के कारण या पेंडेमिक के कारण जो ये परिस्थितियां उठी है उससे Salman Khan को भी लॉस हुआ है। जिस Radhe की डील उन्होंने जी प्लेक्स के साथ में 230 करोड़ की की थी, वो डील अब मात्र 190 करोड़ की ही हुई है। 40 करोड़ का लॉस सलमान को Radhe के रिलीज होने से पहले ही हो चुका है।